हाय दोस्तों, welcome to study science. आज हम Environmental Engineering के Development of Groundwater chapter में spring के बारे में जानेंगे। इस video Development of Groundwater का थर्ड पार्ट है। इस वीडियो में हम spring क्या है और टाइप ऑफ spring के बारे में जानेंगे। वीडियो शुरू करते हैं। फर्स्ट, spring क्या है? जब अर्थ सरफेस के ग्राउंड पे नेचुरल तरीके से water निकल आता है उसे हम spring कहते हैं। दूसरा पॉइंट है, spring निकलने का एक सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट है जब कोई दो अबद्ध लेयर के बीच में प्रेशर क्रिएट होता है तब water उस लेयर से निकल आता है, इसे ही हम Natural Spring कहते हैं। तीसरा पॉइंट है, spring का जो पानी है वो बहुत ही कम निकलता है। चौथा पॉइंट है, कभी-कभी जब अच्छे क्वालिटी का पानी किसी spring से निकलता है तब वो पानी water सप्लाई के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता है, जो कि ज़्यादातर स्मॉल टाउन या हिली एरिया के लिए होता है। और आखिरी पांचवा पॉइंट है, कभी-कभी spring से hot water मतलब गर्म पानी निकलता है क्योंकि इस पानी के अंदर sulphur मौजूद होता है, जिसके कारण पानी का टेम्परेचर बढ़ जाता है। अब आते हैं टाइप ऑफ spring में। Spring को तीन हिस्सों में डिवाइड किया है। पहला ग्रेविटी spring, दूसरा सरफेस spring एंड तीसरा आर्टिशियन spring. हमारा जो फर्स्ट spring है वो है ग्रेविटी spring. ग्रेविटी spring तब होता है जब water टेबल ग्राउंड लेवल से बहुत ही हाई लेवल में होता है, तब ये water ओवरफ्लो होके किसी नेचुरल वैली में गिरता है, इसे ही हम ग्रेविटी spring कहते हैं। जैसे आप पिक्चर में देख सकते हो, ग्राउंड लेवल से water टेबल हाई लेवल पे है, इसलिए water सीधा वैली में आके गिर रहा है। ग्रेविटी spring का दूसरा पॉइंट है, ये ग्रेविटी spring बेसिकली होता है water टेबल का राइज या फॉल करने से। हमारा दूसरा टाइप है सरफेस spring. ये सरफेस spring तब क्रिएट होता है जब water टेबल के नीचे एक इम्परवियस लेयर रहता है और वो इम्परवियस लेयर water को होल्ड किया हुआ रहता है, जिसके कारण water ग्राउंड सरफेस पे एक्सपोज होता है और वहाँ पे spring क्रिएट होता है। इसे ही हम सरफेस spring कहते हैं। जैसा आप पिक्चर में देख सकते हो, एक इम्परवियस लेयर के ऊपर water टेबल है एंड वो सीधा ग्राउंड सरफेस या ग्राउंड लेवल पे आके ओवरफ्लो या एक्सपोज हो रहा है। इसी के कारण सरफेस spring क्रिएट हो रहा है। और दूसरा पॉइंट है, ये सरफेस spring बहुत ही अनसर्टेन या अनिश्चित हो सकता है, जो कि water हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। हमारा तीसरा टाइप है आर्टिसियन spring. ये आर्टिसियन spring तभी क्रिएट होता है जब दो इम्परवियस लेयर के अंदर प्रेशर होता है और ये प्रेशर water को ग्राउंड लेवल पे आउटफ्लो करता है। इसे ही हम आर्टिसियन spring कहते हैं। बेसिकली आर्टिसियन spring में दो इम्परवियस लेयर के अंदर जो प्रेशर क्रिएट होता है, उसी प्रेशर के कारण water ग्राउंड सरफेस पे आउटफ्लो होता है। हमारा दूसरा पॉइंट है, इस आर्टिसियन spring में सेम मात्रा में water रिलीज करने की कैपेसिटी है। और तीसरा पॉइंट है, क्योंकि इस spring में सेम मात्रा में water रिलीज करने की कैपेसिटी है, इसलिए water सप्लाई में आर्टिसियन spring इस्तेमाल किया जा सकता है और इसके हाई यील्ड के कारण भी ये संभव है। आज के लिए इतना ही। सो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।